Hello students, welcome back to our platform Jk Study. तो आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम बात करेंगे jkp border battalion crash course के इंग्लिश सेक्शन के बारे में, और जो हमने यहाँ पे अपना चैप्टर आर्टिकल स्टार्ट किया था उसका हम यहाँ पे पार्ट टू पढ़ेंगे। तो आज हम यहाँ पे इसके रूल्स जो हमने पढ़े थे उसको थोड़ा सा रिफ़्रेश करेंगे, प्लस इसके यहाँ पे एग्जांपल्स करेंगे और देखेंगे कि वो रूल्स यहाँ पे कैसे इम्प्लीमेंट होते हैं। तो हम यहाँ पे बिल्कुल बेसिक यहाँ से कवर करते हुए चलेंगे ताकि आप यहाँ पे आपका लेवल भी एक अच्छा तरीके से हो सके। तो यहाँ पे अभी तक हमने यहाँ पे ये हमारा तीसरा चैप्टर है और आज हम यारा यारा तो यहाँ पे तीन चैप्टर हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसके बाद यहाँ हमारा सिर्फ एक ही चैप्टर बचेगा, वो होगा प्रपोजिशन का। उसके बाद यहाँ पे हमारी ग्रामर जो है वो ख़त्म हो जाएगी। फिर हम जहाँ पे चलेंगे वोकैबुलरी की तरफ और फिर यहाँ पे वोकैबुलरी ख़त्म करके हमारा इंग्लिश का जो पोर्शन है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे इंग्लिश में जो है वो यहाँ पे इतना सिलेबस नहीं है और ना ही यह इंग्लिश जो है वो ऑफिशियल सिलेबस में है। लेकिन यहाँ पे एग्ज़ाम के पैटर्न पे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको यहाँ पे पूरे करवा दिए जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हम आज के सेशन की तरफ। तो आज यहाँ पे हमने स्टार्ट किया था आर्टिकल्स। तो आर्टिकल्स यहाँ पे तीन होते हैं, ए होता है, एन होता है, दी होता है, ये आपको पता होंगे। तो इसमें जो आर्टिकल ए और एन है वो इंडेफिनेट आर्टिकल है और जो डेफिनेट आर्टिकल है वो है आर्टिकल दी, यानी कि जो डेफिनेट चीज़ होती है उसके लिए आर्टिकल द लगता है और जो इंडेफिनेट चीज़ होती है उसके लिए आर्टिकल ए और एन लगता है। आगे यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे एग्जांपल थी she is an excellent student, she is a student. तो ये यहाँ पे अब बात यहाँ पे की थी। तो यहाँ पे एन जो है वो आर्टिकल है, उसमें ए जो है वो आर्टिकल है। तो यहाँ पे एक हमने और चीज़ बात की थी कि यहाँ पे जो आर्टिकल है वो तभी लगता है जब यहाँ पे किसी सेंटेंस में नाउन हो। अगर किसी सेंटेंस में नाउन नहीं है तो वो यहाँ पे आर्टिकल नहीं लगेगा। कई सेंटेंसेस में यहाँ पे नाउन को एज ए वर्ब यहाँ पे यूज़ किया जाता है तो तब भी यहाँ पे आर्टिकल जो है वो नहीं लगता। इस बात का भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बात करते हैं रूल्स की तरह। तो सबसे पहले जो हमारे रूल्स थे वो ए और एन के लिए थे। तो उसमें यहाँ पे हमने पढ़ा था कि यहाँ पे जो सिंगुलर काउंटेबल नाउन हो तब हमारा यहाँ पे आर्टिकल ए लगता है। जैसे एग्जांपल है I have a pen, she has a car. इसमें जो पेन है और कार है जो ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। तो दूसरे रूल की ओर बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे हमने बात की थी कि जब भी यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस हो, उस सेंटेंसेस में बट और हाउ हो और उसके बाद यहाँ पे सिंगुलर और काउंटेबल नाउन हो तो तब यहाँ हमारा यहाँ पे जो आर्टिकल लगता है वो आर्टिकल ए लगता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल थी व्हाट ए ग्रेट बिल्डिंग, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस है और उसमें यहाँ पे वट दिया हुआ है, तो बट के बाद हमारा यहाँ पे हमेशा ए लगेगा। तो ये थे यहाँ पे हमारे रूल्स। आगे हमारा जो रूल्स था वो था यहाँ पे कि अगर किसी भी सेंटेंस में यहाँ पे जो यहाँ पे मेरिंग डिजिट्स हो, जैसे हंड्रेड हो, थाउजेंड हो, मिलियन हो, डजन हो, कपल हो, तब हमारा आर्टिकल यहाँ पे ए लगता है। तो ये भी यहाँ पे आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं तो आगे था हमारा यहाँ पे जो कुछ वर्ड्स थे, जैसे मैनी था, रैदर था, क्वाइट था, सच था। अगर किसी सेंटेंस में आपको ये चार वर्ड दिखते हैं तब आपको यहाँ पे उस सेंटेंसेस में तो यहाँ पे आपको आर्टिकल ए यूज़ करना है। तो ये भी यहाँ पे आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे कुछ फ्रेजेस थे, तो ये ऐसे फ्रेजेस थे कि इन फ्रेजेस में यहाँ पे फिक्स ही था कि इनमें यहाँ पे आर्टिकल ए ही लगेगा और कोई आर्टिकल इसमें यहाँ पे नहीं लगेगा। तो ये यहाँ पे फ्रेजेस थे, in a fix, in a hurry, in a nutshell. I hope आप सबने थोड़ा सा यहाँ पे इसको रीड आउट किया होगा ताकि आपको एग्जाम्पल्स करने में यहाँ पे आसानी हो। तो यहाँ पे आप सभी भी नहीं कर सकते, इसको आपको रीड आउट ही करना है ताकि किसी सेंटेंस में अगर ये आपको फ्रेजेस देखने को मिले तो आप यहाँ पे ईजिली आर्टिकल ए लगा सको। बात करते हैं जो नेक्स्ट रूल की थी, तो नेक्स्ट रूल यहाँ पे एन के लिए था। तो एन के लिए रूल यही था, एक तो वो यहाँ पे वॉवल्स के पहले लगता है, तो ये रूल था। और दूसरा रूल था कि जब भी कोई एब्रीविएशन आए तो तब भी यहाँ पे जो रूल है, जो आर्टिकल है वो यहाँ पे एन लगेगा, क्योंकि यहाँ पे इसमें जो साउंड है वो यहाँ पे कॉन्सोनेंट की साउंड आती है। तो इसमें आप देख सकते हैं। आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पे हमारा आर्टिकल द आ जाता था। तो दी आर्टिकल में यहाँ पे क्या कहता था, तो दी आर्टिकल का सबसे पहले रूल यही था कि कोई भी डेफिनेट थिंग के लिए यहाँ पे आर्टिकल दी लगता था, यानी कोई ऐसी चीज़ जो डेफिनेट हो ही हो उसके लिए आर्टिकल द लगेगा। और दूसरा यहाँ पे इसका रूल इसमें से यही था कि यहाँ पे जो इस चीज़ का जिक्र पहले किया जा चुका हो उसके बाद अगर फिर उस चीज़ का जिक्र हो तो उसके बाद भी आर्टिकल दी ही लगेगा। जैसे जो एग्जाम्पल थी, once upon a time there lived a king, the king was very kind, one day he met an old man. तो यहाँ पे किंग का जो जिक्र है वो पहले ही किया जा चुका है और इससे किंग का पता चलता है कि किंग जो है वो डेफिनेट है ही है। तो इसके लिए यहाँ पे, यहाँ पे अगर ब्लैंक आता कि blank kind king was very kind, तो यहाँ पे हमारा दी आता, तो इसलिए यहाँ पे आर्टिकल ए की जगह यहाँ पे दी लाया गया है। आगे बात करते हैं तो यहाँ पे आगे था हमारा कंट्रीज़ के लिए। तो अगर यहाँ पे कंट्रीज़ किसी सेंटेंस में ये आती है यूक्रेन, ब्रिटेन, नीदरलैंड और हेग, अगर ये कंट्री आती है तो उसके साथ हमारा आर्टिकल दी लगता है। लेकिन इसके अलावा अगर और कोई कंट्री आ जाती है जैसे ऑस्ट्रेलिया आ जाती है, न्यूजीलैंड आ जाती है, तब हमारा आर्टिकल कोई भी इसमें आर्टिकल नहीं लगता, ना ही आर्टिकल ए ना ही आर्टिकल दी। उसके बाद बात करते हैं, उसके बाद यहाँ पे हमारा आता है यहाँ पे माउंट एवरेस्ट की तरफ और यहाँ पे उसकी चोटियों की तरफ यानी पीक्स की तरफ। तो यहाँ पे चोटियों में जो होता है माउंट एवरेस्ट में जो है वो दी लगता है, लेकिन जो पीक्स होती हैं उनके साथ यहाँ पे दी यहाँ पे नहीं लगता। आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पे हमारा आता था नेशनलिटी और यहाँ पे लैंग्वेज के लिए। तो यहाँ पे नेशनलिटी के लिए जो था वो यहाँ पे दी लगता है, लेकिन लैंग्वेज के साथ यहाँ पे कोई आर्टिकल नहीं लगता। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पे डिजीज़ के नाम के साथ यहाँ दी लगता है। तो जब भी किसी सेंटेंस में कोई डिजीज़ आएगी तो उसके साथ यहाँ पे दी लगेगा। तो ये यहाँ पे था पूरा। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे कोई भी यूनिक चीज़ थी तो उसके लिए यहाँ पे दा लगता था, जैसे यूनिवर्स हो गया, वर्ल्ड हो गया, हेवन हो गया, तो सबके लिए यहाँ पे दी लगता था।
आगे बात करें तो आगे यहाँ पे जैसे ए आर्टिकल में यहाँ पे मैनी, रैदर, क्वाइट, सच यहाँ पे जे वर्ड आए थे तब आर्टिकल ए लगता था। इसी तरह यहाँ पे अगर किसी सेंटेंस में इन्वायरमेंट और एटमॉस्फेयर वर्ड आ जाए तब आर्टिकल यहाँ पे द ही लगेगा। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे ये एग्जाम्पल दी है the sunrise is in the east. तो इसमें ये है कि अगर कोई भी डायरेक्शन आ जाए, ईस्ट वेस्ट आ जाए, नॉर्थ आ जाए या फिर साउथ आ जाए, तब यहाँ पे हमारा आर्टिकल जो है वो दी लगेगा। लेकिन यहाँ पे अगर इस डायरेक्शन के साथ अगर कंट्री का नाम जुड़ जाता है और वो कंट्री का नाम बन जाता है या किसी यहाँ पे एरिया का नाम बन जाता है, जैसे यहाँ पे he is going to North America, तो यहाँ पे नॉर्थ तो यहाँ पे डायरेक्शन है, लेकिन उसके यहाँ पे अमेरिका लगकर वो यहाँ पे एरिया बन जाता है, तब यहाँ पे कोई भी आर्टिकल नहीं लगता। तो ये यहाँ पे आपको डिफरेंस याद रखना है कि किसके साथ लगता है और किसके साथ नहीं लगता। आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पे हमारा था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वैली के साथ, यहाँ पे डेजर्ट के साथ, कैनाल के साथ और यहाँ पे न्यूज़पेपर के साथ, फिर उसके बाद होली बुक्स के साथ, तो ये सब के साथ यहाँ पे आर्टिकल दी लगता है। तो ये भी आपको यहाँ पे याद रखना है। आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पे हमारी एग्जाम्पल स्टार्ट हो जाती है और एग्जाम्पल हमारी यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे क्या कहती है वो हम यहाँ पे देखते हुए चलते हैं। तो सबसे पहले हमारी एग्जांपल है ही इज़ डॉक्टर. तो यहाँ पे क्या आएगा, तो ये तो ऑलमोस्ट आप सभी को पता होगा। तो ये यहाँ पे हमारा आर्टिकल ए आएगा। तो आर्टिकल ए क्यों आ गया, क्योंकि यहाँ पे तो जो डॉक्टर है वो तो एक सिंगुलर है और काउंटेबल है, इसलिए यहाँ पे ए आया। और अगर यहाँ पे अगर सेंटेंस की सेंस देखें तो तब भी आर्टिकल ए आता है, एन तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे एब्रीविएशन नहीं है और ना ही यहाँ पे वो बावल की साउंड दे रहा है। अगर दी लिखते तो ही इज़ द डॉक्टर बन जाता, तो ही इज़ द डॉक्टर यहाँ पे सेंस पूरी चेंज हो जाती है, इसी कारण यहाँ पे आर्टिकल ए ही आता है। आगे बात करते हैं तो यहाँ पे नेक्स्ट एग्जांपल क्या कहती है हमारी, तो नेक्स्ट एग्जांपल है he drives at a speed of 90 miles blank hour. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आवर है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं किसकी साउंड दे रहा है, तो इसको हावर नहीं पढ़ते, इसको आवर पढ़ते हैं। तो ये साउंड दे रहा है यहाँ पे बावल की, इसलिए यहाँ पे आर्टिकल एन आएगा। तो यहाँ पे आप सिंपली देख सकते हैं, यह आपको यहाँ पे ये नहीं देखना यहाँ पे 90 माइल्स दिया है तो इसमें आप यहाँ पे वो काउंट करो कि वो यहाँ पे मेरी यूनिट है तो यहाँ पे ए लगाएँ, लेकिन आपको हमेशा वही देखना है कि ब्लैंक के आगे वाला जो नोन है वो यहाँ पे क्या है, तो इसलिए आपको ये यहाँ पे याद रखते हुए चलना है। तो इसे यहाँ पे आर्टिकल एन आएगा। बढ़ते हैं आगे तो नेक्स्ट एग्जांपल हमारी क्या कहती है, तो यहाँ पे कहता है इट्स इन सतवारी रोड। तो यहाँ पे इसमें क्या आर्टिकल आएगा, तो इसमें आप देख सकते हैं जो सतवारी रोड है वो क्या है। तो यहाँ पे सतवारी रोड को है तो ये यहाँ पे नाउन है, लेकिन इसको एज ए वर्ब यूज़ किया गया है, और जब एज ए वर्ब यहाँ पे नाउन को यूज़ किया जाता है तो यह यहाँ पे कोई भी आर्टिकल नहीं लगता। तो इसका जो रा-, राइट आंसर होगा वो होगा फोर्थ ऑप्शन वाला, और वो होगा नो आर्टिकल वाला।
बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। तो नेक्स्ट एग्जांपल क्या है, तो नेक्स्ट एग्जांपल है I don't like blank milk. तो यहाँ पे आप इस सेंटेंस की सेंस से ही दे सकते हैं। तो इस सेंटेंस में कोई भी आर्टिकल यहाँ पे नहीं आएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे I don't like a milk, अगर ए मिल्क आता है तो ए मिल्क यहाँ पे गलत हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे ए मिल्क कभी नहीं आता, क्योंकि मिल्क को कभी भी हम यहाँ पे काउंट नहीं कर सकते कि वो मिल्क में कितने पार्टिकल्स हैं। हालांकि लीटर में इसको हम यहाँ पे काउंट कर सकते हैं, लेकिन उसने लीटर में यहाँ पे यूनिट उसका दिया नहीं है। अगर यहाँ पे दिया होता I don't like four litre milk, तब यहाँ पे हमारा आर्टिकल ए आ सकता था, लेकिन यहाँ पे उसने उसका यूनिट नहीं दिया, इसलिए यहाँ पे इसमें ए नहीं आएगा, एन भी नहीं आएगा, तो द इसलिए नहीं आएगा। I don't like the milk, क्योंकि यहाँ पे जो मिल्क है वो यहाँ पे एज ए वर्ब यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे द भी हमारा यहाँ पे नहीं आएगा। इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर्थ। आगे बात करते हैं तो नेक्स्ट एग्जांपल हमारी आती है the river Jamuna is blank the the river Jamuna is blank longest river of all. तो जब भी किसी सेंटेंस में किसी कंपैरिजन की बात की जाए, किसी दो चीज़ों में कंपैरिजन की बात की जाए, जहाँ सभी यहाँ पे जितनी भी ग्रुप्स में चीज़ है हो उनमें यहाँ पे कंपैरिजन की बात की जाए, तब हमेशा हमारा आर्टिकल यहाँ पे दी आता है। तो यहाँ पे भी कंपैरिजन की बात की जा रही है कि जो रिवर जमुना है वो सभी नदियों में से यहाँ पे लंबी नदी है। तो जहाँ पे जो हमारा आर्टिकल दिया आता है, हालांकि आपकी जी के लिए बता दें कि जो रिवर जमुना है वो सबसे लॉन्गेस्ट नहीं है, सबसे लॉन्गेस्ट जो है वो हमारी गंगा है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें उसने सिर्फ सेंटेंस के लिए यहाँ पे किया गया है। आगे बात करते हैं तो आगे हमारा है we are having a fish for dinner. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे जो डिनर है वो भी यहाँ पे क्या है, तो वो भी यहाँ पे एज ए वर्ब यूज़ हुआ है, तो उसमें भी यहाँ पे नो आर्टिकल आएगा। और यहाँ पे अगर सेंटेंस की सेंस से देखें तो we are having fish for a dinner, तो ए डिनर बन जाता है, तो ए डिनर यहाँ पे हमारा नहीं आएगा, क्योंकि डिनर को हम थोड़ा काउंट कर सकते हैं कि यहाँ पे उसमें कितना डिनर में क्या क्या होगा क्या नहीं, तो वो हम यहाँ पे सिचुएशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे काउंट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे एन भी नहीं आएगा तो द भी नहीं आएगा, तो हमारा राइट आंसर होगा नो आर्टिकल। बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। तो नेक्स्ट हमारा क्या कहता है, तो यहाँ पे कहता है blank price of petrol keeps rising. तो यहाँ पे पेट्रोल का जो प्राइस है कीप्स राइज कर रहा है, तो जो प्राइस है वो यहाँ पे सिंगुलर काउंटेबल नहीं है, और इसमें यहाँ पे ये अनकाउंटेबल है, क्योंकि जो प्राइस है उसको हम यहाँ पे काउंट नहीं कर सकते। यानी प्राइस यहाँ पे जो वो है वो यहाँ पे बढ़ता करता रहता है, वो कांस्टेंट चीज़ नहीं रहती। जो जो कांस्टेंट चीज़ होती है, जो कांस्टेंट चीज़ यहाँ पे नहीं होती, उसके लिए यहाँ पे हम दी लगाते हैं, और इसकी सेंस के साथ भी यहाँ पे दी बनता है, और हमारा यहाँ पे राइट आंसर द आएगा, क्योंकि यहाँ पे the price of petrol keeps rising कर रहे हैं। तो जो प्राइस है वो यहाँ पे सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है, तो ये यहाँ पे आपको याद रखना है। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट एग्जांपल की। तो नेक्स्ट एग्जांपल क्या कहता है, तो कहता है are you attending blank reception today. तो यहाँ पे क्या आएगा, तो जो रिसेप्शन है वो क्या है, तो वो यहाँ पे हमारा है, यहाँ पे क्या अनकाउंटेबल नाउन है, क्योंकि रिसेप्शन को, को भी हम यहाँ पे काउंट नहीं कर सकते, तो इसमें भी हमारा आर्टिकल है वो आर्टिकल दिया आएगा।
बाकी सेंस की सेंटेंस की सेंस से भी आप देख सकते हैं are you attending the reception today. तो ये तो यहाँ पे जो डेफिनेट चीज़ भी है यहाँ पे रिसेप्शन, ये रिसेप्शन जो है वो होना ही होना है, तो वो यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट एग्जांपल की तरफ। तो नेक्स्ट एग्जांपल कहती है India will become blank super power shortly. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सुपर पावर है वो यहाँ पे काउंटेबल चीज़ है। तो सुपर पावर यहाँ पे एक ही चीज़ है, सिंगुलर चीज़ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि सुपर पावर जो है वो सभी के पास नहीं होती, इसलिए यहाँ पे जो सिंगुलर चीज़ आती है। तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर होगा वो ए होगा। बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल की। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल है Rohan was the black Rohan was blank best student in the class. तो यहाँ पे भी कंपैरिजन हो रहा है, सभी यहाँ पे पूरी क्लास में से रोहन को बेस्ट बताया जा रहा है। तो यहाँ पे आप सिविली कह सकते हैं कि कंपैरिजन किया जा रहा है रोहन का पूरी क्लास के साथ। तो यहाँ पे हमारा आर्टिकल जो है वो दिया जाता है, तो इसलिए यहाँ पे इसमें आर्टिकल दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये थे हमारे आज के पूरी दस एग्जांपल्स जो हमने की। तो इसमें यहाँ पे आपको पता चल गया होगा। बाकी जो एग्जांपल्स होती हैं वो इससे रिलेटेड होती हैं। बाकी यहाँ इसकी एग्जांपल्स हम करेंगे जब हमारा यहाँ पे सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, तब इसकी यहाँ पे हम प्रैक्टिस करेंगे और क्वेश्चंस की और एग्जांपल्स हम पे लेकर आएंगे। तब तक आपको हल्का आइडिया पता चल गया होगा कि आर्टिकल्स यहाँ पे कैसे यूज़ होते हैं और यहाँ पे उसके रूल्स कैसे हैं। तब तक आपका काम यही है कि इन रूल्स को यहाँ पे अच्छी तरह से याद करना है। जब भी आप एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करें तो आप इजीली इसको कर सकें। तो यहाँ पे इस पार्ट में इतना ही था। तो नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पे हम प्रपोजिशन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे अपना फोर्थ चैप्टर। तब तक के लिए मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट पार्ट में।